Hello everyone, welcome to my channel. मैं सुनील कुमार। ये irrigation engineering का सिक्स्थ लेक्चर है, छठवां लेक्चर है। इसमें हम पढ़ेंगे water requirement of crop for, mainly पढ़ेंगे Kharif के लिए और Rabi के लिए। तो आप देखे थे पिछले लेक्चर में Kharif और Rabi के बारे में सब कुछ पढ़ लिए थे, क्या क्या होता है, इसका डिफिनीशन, इसको याद करने का तरीका, आपको ट्रिक भी बताए थे, उसको भी देखे थे आप। आज इसमें पढ़ेंगे क्या वाटर रिक्वायरमेंट होती है इसके लिए। तो लेक्चर शुरू करने से पहले हम एक बात करना चाहते हैं कि अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है लेक्चर को सुनने में, समझने में, तो आप कमेंट करके बताइए। और PDF के लिए आप मुझसे TELEGRAM पे जुड़िए, उसका मैं लिंक दे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से हमको TELEGRAM पे जुड़िए, वहाँ पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। PDF और जो सब्जेक्ट का लेक्चर नहीं चल रहा है उसका भी PDF सबका हिंदी इंग्लिश में मिल जाएगा। तो PDF के लिए आप हमसे जुड़िए कहाँ पे, TELEGRAM चैनल पे, ठीक है। इसके लिए निश्चिंत रहिए, वहाँ सब मिलेगा। और कोई डाउट हो रहा है आप कमेंट करके पूछिए, उसको बताया जाएगा, ठीक है। लेक्चर पे आते हैं, लेक्चर को पूरा देखिए, समझिए, इसमें कुछ न्यूमेरिकल्स भी हैं उसको भी देखिए। अगर कोई डाउट हो तो आप बताइए, ठीक है। आगे देखते हैं लेक्चर में हम क्या है ये, इसको बोल सकते हैं crop calendar है ये, crop calendar. Crop calendar में क्या है, Rabi crop, Kharif crop. Mainly हम दो क्रॉप देखेंगे, दो क्रॉप सीजन देखेंगे, Rabi crop season, Kharif crop season. तो Rabi क्या होता है, कब होता है, ठंडी में होता है, विंटर में होता है। Kharif कब होता है, गर्मी में होता है, जून से शुरू होता है, जून जुलाई से। यहाँ पे लेट सीजन दिखा रहे हैं, जुलाई दिखा रहे हैं, जून से शुरू हो जाता है कहीं कहीं पे, मैक्सिमम जगह पे जून से शुरू हो जाता है। तो जून जुलाई यहाँ पे दिखा रहे हैं, जुलाई अगस्त दिखा रहे हैं। तो Rabi में देखते हैं, Rabi में व्हीट होता है, व्हीट मतलब गेहूँ जो आपका होता है, तो ये है गेहूँ। फर्स्ट नंबर पे देखिए गेहूँ है। तो गेहूँ का क्या है, सोविंग पीरियड मतलब कब उसको लगाते हैं आप, सोविंग पीरियड मतलब कब उसको आप लगा रहे हैं, बो रहे हैं उस क्रॉप को, अक्टूबर से नवंबर दिखा रहे हैं। अब हार्वेस्टिंग पीरियड कब इसको काटते हैं आप, मार्च से अप्रैल, जो इस टाइम पे आप लोग काट रहे हैं, लगभग कट चुका है इस टाइम पे, मार्च से अप्रैल। ये, ये क्या है, ये Rabi की हार्वेस्टिंग कर रहे हैं आप, Rabi की क्रॉप को काट रहे हैं। उसमें क्या आता है, व्हीट आता है, मतलब कि गेहूं आता है, व्हीट को आप काट रहे हैं इसमें। इसका क्या है आपके जो एवरेज डेप्थ है इसका सेंटीमीटर में 40 है। ये देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ वाटरिंग 5 से 6 बार वाटरिंग करते हैं आप इसको, नंबर ऑफ वाटरिंग 5 से 6 बार करते हैं, ये है इसका। Average yield in metric ton per hectare में कितना होता है, 2 होता है इसका। आपको इसमें देखना है कि ये यूनिट सेंटीमीटर में ध्यान देना है, ये सेंटीमीटर में भी पूछते हैं और एमएम में भी पूछते हैं, एमएम में भी पूछते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे सेंटीमीटर का यूनिट दिया गया है पूरा, ये यूनिट दिया गया है किसका, सेंटीमीटर का, ये ध्यान देना है आपको।
आइए अब ग्राम है, ग्राम मतलब चना, चने की खेती, ये सेकेंड नंबर पर चना है। ये भी आप, आपको अक्टूबर में होता है, जनवरी तक इसको काटते हैं आप, थर्टी होता है इसमें। इसके कितनी बार वाटरिंग करते हैं, three to four times, three to four time watering करते हैं। तो ये आपका इंपॉर्टेंट नहीं है इधर, आपको बस देखना है क्या, व्हीट और राइस आपके syllabus में दिया है, जो रबी और खरीफ दिया है उसके अंतर्गत ये आते हैं। अगर आपको डिटेल में पूछ रहा है तो आपको ये पूरा बनाना पड़ेगा। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अपने पास रख लीजिए इसको, और ये सभी का देख लेंगे। पोटैटो है वो भी आपका अक्टूबर लगता है, कट कब इसको काटते हैं, इसको मतलब, मतलब खुदाई के द्वारा इसको निकालते हैं फरवरी के आसपास, जनवरी फरवरी से निकलने लगता है फरवरी तक इसको। मस्टर्ड है आपका सितंबर और फरवरी में। टोबैको है आपका अक्टूबर और मार्च में। ये मेन मेन क्रॉप जो हैं रबी के उसको दिए गए हैं, main crops of rabi, rabi फसल, रबी क्रॉप की जो मेन मेन हो तो उनके बारे में बताया गया है, ज़्यादा नहीं। खरीफ में देखते हैं जो मेन मेन है, पहले राइस है, वो जुलाई से अगस्त आप सोविंग करते हैं और हार्वेस्टिंग को करते हैं दिसंबर से जनवरी में करते हैं। एवरेज डेप्थ इसका होता है 125 सेंटीमीटर, 125, 120 ऐसे करते हैं, कहीं कहीं अलग अलग जगह लिखा रहता है। तो इसका रेंज है 120 से 125 ऐसे कर सकते हैं। छः से आठ बार इसका वाटरिंग करते हैं। ये डिपेंड करता है कहाँ कैसा वाटर का लेवल है, कहाँ के कहाँ पे वाटर की कैसी अवेलेबिलिटी है, इसके हिसाब से यहाँ पे करते हैं। आपका मेज आ गया, आप ये कब होता है, जून से जुलाई इसको आप लगाते हैं, सितंबर से अक्टूबर इसको काटते हैं। बाजरा है आपका, बाजरा फिर वही जून से जुलाई, सितंबर से अक्टूबर। ज्वार है आप, ग्रेट मिलेट जिसे बोलते हैं, ज्वार को बोलते हैं आप, जून जुलाई से लेकर सितंबर अक्टूबर तक है ये। फिर क्या पल्सेस है, दाल वगैरह जो होता है वो जुलाई अगस्त से लेकर अक्टूबर नवंबर तक है। सीम है, शीशम है, शीशम जुलाई अगस्त से लेके अक्टूबर नवंबर तक है ये, ठीक है। और आपका इसमें आता है एट मंथ क्रॉप जो होते हैं, एट मंथ क्रॉप वो कौन है, कॉटन है। जून अगस्त से इसकी सोविंग करते हैं और जनवरी मार्च में इसका कटाई करते हैं। फिर पेरेनियल क्रॉप है, इसका मतलब ये जो वार्षिक होता है, एनुअली क्रॉप होता है, जो एक साल तक चला जाता है लगभग, उसको बोलते हैं पेरेनियल क्रॉप। ये फरवरी मार्च में लगता है, दिसंबर मार्च में कटता है ये, ठीक है। ये था, इसका आप स्क्रीनशॉट रख लीजिए। इसको अगर एग्जाम में आ रहा है तो बस इसके दो दो क्रॉप के बारे में बस बता देना है, इसके बारे में बस क्या क्या बताना है आपको, ये क्रॉप का नाम बताना है, क्रॉप का नाम बताना है। फिर इसके बाद इधर आपका कब उसका सोविंग होता है, कब उसका हार्वेस्टिंग होता है और एवरेज डेप्थ कितना होता है, बस इतने। अगर आप और बताना चाह रहे हैं तो कितना ये बता दीजिए, वाटरिंग कितनी बार करते हैं, बस यही बताना है आपको। और इसको इस, इसका कोई ज़रूरत नहीं है, ये बता दीजिएगा बस।
चलिए ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका एक क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहे हैं जो आप लोग पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं उसी के बारे में क्वेश्चन है, टफ नहीं है, बस आसान आराम से देखिए, ध्यान से देखिए, क्वेश्चन हो जाएगा, एकदम इजी क्वेश्चन है। कह रहे हैं if rice requires about ten centimetre depth of water at an average interval of ten day, ये कह रहे हैं हर दस दिन पे दस सेंटीमीटर तक का वाटर हमको देना पड़ रहा है, किसके, किसको, राइस को देना पड़ रहा है। And crop period one twenty day, crop period बोल रहे हैं, राइस की बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिए, टेन सेंटीमीटर डेप्थ में वाटरिंग कर रहे हैं, हर दस दिन पे कर रहे हैं और एक सौ बीस दिन तक करेंगे। क्रॉप पीरियड क्या होता है उसका, एक सौ बीस दिन तक करेंगे इसको कह रहे हैं। तो फाइंड क्या करिए, डेल्टा, डेल्टा मतलब कि ये वाला डेल्टा निकालिए कह रहे हैं, डेल्टा निकालने के लिए कह रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये कह रहे हैं water is requirement at an interval of ten day for a period of one twenty days. कह रहे हैं दस दिन के इंटरवल पे आप पानी देंगे, कब तक, एक सौ बीस दिन तक देंगे। तो कितनी बार देना पड़ेगा, एक सौ बीस बटे दस। ये देखिए number of required watering, number, number of required watering one twenty upon ten equal to twelve. समझ रहे हैं, ये, ये कह रहे हैं कि अगर आपको हर दस दिन पे पानी देना है दस सेंटीमीटर डेप्थ के लिए और एक सौ बीस दिन तक का पूरा टाइम एक सौ बीस दिन तक है, तो कितनी बार देंगे आप, एक सौ बीस अपान टेन। हर दस दिन पे दे रहे हैं, कब तक देंगे, एक सौ बीस दिन तक देंगे, तो एक सौ बीस अपान दस बराबर बारह, ठीक है, समझ गए होंगे। तब कह रहे हैं total depth of water required, number of watering, total depth कितना होगा वाटर, वाटर के लिए, तो नंबर ऑफ वाटरिंग कितनी बार आप वाटरिंग कर रहे हैं और कितने डेप्थ के लिए करेंगे, तो कितनी बार कर रहे हैं आप, बारह बार कर रहे हैं। कितने डेप्थ के लिए कर रहे हैं, दस डेप्थ के लिए, दस सेंटीमीटर डेप्थ के लिए, तो बारह into ten, twelve into ten equal to one twenty centimetre. आपको डेल की वैल्यू कितना आ गई, वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। ये किसकी बात कर रहे थे, राइस की बात कर रहे थे, राइस की। अब हम बात करेंगे किसकी, व्हीट की। सेकेंड क्वेश्चन देखिए, सेम वही क्वेश्चन है, ये व्हीट की बात कर रहे हैं, व्हीट। ये कर रहे हैं require, requires about seven point five centimetre of water after twenty eight days. ये कह रहे हैं सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर डेप्थ का वाटर चाहिए हमको हर ट्वेंटी एट डेज पे। And base period of the wheat is one forty days, base period of wheat is one forty days, one forty days base period है। Find Out find out the value of delta, इसमें वही पूछना है डेल्टा की वैल्यू। अब देखिए सेम प्रोसेस है, अब इस पर हम निकालेंगे कितनी बार वाटरिंग करेंगे आप, कर रहे हैं नंबर ऑफ रिक्वायर्ड वाटरिंग, कितनी बार वाटरिंग करेंगे ये निकालना है। 140 दिन तक करना है आपको, 28, हर 28 दिन पे कर रहे हैं तो एक सौ चालीस इन एक सौ चालीस अपॉन ट्वेंटी एट, अट्ठाईस बराबर पाँच, ठीक है, पाँच बार आप वाटरिंग करेंगे किसके लिए, व्हीट के लिए, कितना डेप्थ के लिए, 7.5 डेप्थ के लिए। अब देखिए अब हम क्या निकालेंगे, the depth of water required each time, each time depth कितना है, 7.5 है, ये इस क्वेश्चन में दिया है तो वही आप लिखा है 7.5। तब total depth of water required in 140 days में, 140 डेज में कितना डेप्थ हो जाएगा, तो 7.5 इंटू फाइव, ये देखिए 7.5 into five equal to thirty seven point seven, ये चीज़ है यहाँ पे 7.5 into five equal to thirty seven point five centimetre. ये क्या आ गया फॉर व्हीट के लिए, ये आ गया डेल्टा आ गया आपका, यहाँ पे देखिए डेल्टा आ गया फॉर व्हीट के लिए, ठीक है, 37.5 सेंटीमीटर में रहेगा ये। क्यों? क्योंकि यहाँ डेप्थ सेंटीमीटर में दिया है, यहाँ पे डेप्थ सेंटीमीटर में दिया है, तो जो यूनिट में दिया है उसी को आप, उसी को आप लेके चलेंगे, ये ध्यान देना है। अगर आपका इसमें यूनिट सही है तो आपका क्वेश्चन सही है, यूनिट गड़बड़ रहता है तो 60% के आसपास क्वेश्चन आपका ऐसे गलत हो जाता है। अब देखिए यहाँ पे क्रॉप का सीरियल दिया गया है, क्रॉप का लिस्ट दिया गया है, और इधर दिया गया है डेल्टा कितना होगा उसका। अब शुगर केन के लिए 120 सेंटीमीटर, राइस के लिए 120 सेंटीमीटर, टबैको के लिए 75, गार्डन फ्रूट्स के लिए 60, कॉटन के लिए 50, वेजिटेबल्स के लिए 45 सेंटीमीटर, व्हीट के लिए 40 सेंटीमीटर, बार्ले के लिए 30 सेंटीमीटर, मेज के लिए 25 सेंटीमीटर, फोडर के लिए 22.5 सेंटीमीटर, पीस के लिए 15 सेंटीमीटर। ये दिया गया है डेल्टा की वैल्यू कि इतना इतना इसको रिक्वायरमेंट होता है इन सब क्रॉप के लिए, ठीक है। इसको आप देख लीजिए। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन है आपका, ये कर रहे हैं फाइंड द, इसको आप एक बार क्वेश्चन रोक लीजिएगा, फिर अपने से लगाइएगा, फिर नहीं आएगा तब क्वेश्चन देखिएगा आगे, ठीक है, एक बार अपने से ट्राई करिएगा। ये कह रहे हैं फाइंड द डेल्टा, डेल्टा पूछ रहे हैं for a crop when duty is 864 hectare per cumec, duty दिए हैं 864 हेक्टेयर पर क्यूमेक किसी फील्ड के लिए, the base period of the crop is 120 days. तो आपका, आपको क्या निकालना है, डेल्टा निकालना है। कह रहे हैं कि डेल्टा निकालिए आप, कब, जब बी दिया गया है आपको कितना 120 डेज, ठीक है, और डी दिया गया है आपका 864, डी आपको पता है, डी आपको पता है 864 हेक्टेयर पर क्यूमेक, तो आपको डेल निकालना है। तो फार्मूला आपको याद है, जिसको जिसको याद है फार्मूला वो अपना एक बार लिखेंगे अपने कॉपी में, फिर यहाँ पे देखेंगे। फार्मूला होता है डेल बराबर eight sixty four B by D. यहाँ पे डेल क्या होगा आपका, सेंटीमीटर में होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पॉइंट नहीं लगा है। Eight point six four B upon D होगा तो यहाँ पे मीटर में आ जाएगा। तो हमारा ये वैल्यू किसमें आएगा, सेंटीमीटर में निकलेगा। अब इसी में हमको क्या दिया है, बी दिया है, डी दिया है। डी इक्वल टू क्या दिया है, एट सिक्सटी फोर। तो यहाँ पर जाएगा आपका एट सिक्सटी फोर, तो ये ये कट जाएगा। बी की जो वैल्यू होगी वही होगी। बी कितना दिया है, one twenty, one twenty centimetre, तो वन ट्वेंटी सेंटीमीटर हो गया आंसर इसका, वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। ठीक है, तो ये है आपका, ये था आपका। अब नेक्स्ट लेक्चर से हम पढ़ेंगे लिफ्ट IRRIGATION, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लिफ्ट IRRIGATION एक थ्योरेटिकल वैल्यू है, थ्योरेटिकल टॉपिक है, उसमें आता है आपका एग्जाम में आता है वो। उसके बाद उसमें न्यूमेरिकल भी है, आगे कैनाल वगैरह का सिस्टम आएगा तो उसमें न्यूमेरिकल भी रहेगा। ठीक है, अच्छे से पढ़िए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, subscribe kariye, अपने friends ko share kriye जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जान पाएँ, समझ पाएँ और पढ़ाई करें अच्छे से। और किसी को कोई दिक्कत हो रही है तो वो कमेंट करिए और पूछिए। ठीक है, और PDF मिल जाएगा। PDF के लिए आप TELEGRAM- ग्रुप में हमको ज्वाइन करिए, हम लिंक दे दे रहे हैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप हमको ज्वाइन करिए। TELEGRAM- पे, हमारे ब्लॉग पे आइए, वहाँ पे भी मिल जाएगा आपको study मटेरियल, और आप पढ़ाई करिए अच्छे से। ठीक है, सभी को धन्यवाद, थैंक यू।